नमस्कार में सिम्रनर आप देख रहे हैं मैं भारत नियूस योगी अरितिनात सरकार की ओर से दूसरे कारेकाल का पहला बजट गुरवार को विधान सभा में पेश कर दिया गया है बजट में मौझूदा योजनाओं को रफ्तार देने के लिए साथ साथ सरकार मद्दाताओं को चुनाव जिताने का रिटर्ण गिर्ट देने की तयारी है वित्यमंतरी सुरेश खंदा ने यूपी विधान सभा में बजट पेश किया है बजट पेश करते हुए उन्होंने कहा कि योगी आधितनाथ के नेतित्यु में लगातार प्रदेश विकास के मार्ग पर बढ़ रही है हमने माफियाओं पर कारवाही की प्रदेश में विधी विवस्ता का मोहौल बनाया प्रदेश में कानू निवस्ता का राज स्थापित होने से बड़े पैमाने पर निवेश हो रहे हैं उन्होंने कहा कि प्रदेश में 2.5 लाग किसानों को किसान निधी की राश्री का लाप दिया गया है खंदा ने कहा कि यूपी की जनता ने हमें दुबारा मौका दिया है इसके लिए हम प्रदेश की जनता का आभार व्यक्त करते हैं यूपी में जल ही पाच इंटरनेशनल एरपोर्ट बंद कर तयार हो जाएंगे देश का ये पहला राज्य होगा सुरेश खंदा ने बजट पेश करते हुए कहा कि प्रदेश में आतंगवादी घटनाओं पर रोक लगाने के लिए ATS सेंटर के गठन की कारवाही कर रही है जल ही इस पर काम पूरा कर लिया जाएगा विरी व्यवस्था का जिक्र करते हुए वित्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में कानून का राज्य स्थापित किया गया है आम लोग के लिए शासन प्रशासन के वीज सुलभ कराया गया है CM योगी आरितनात के नेत्यत्व की सराहना करते हुए शुरेश खन्ना ने कहा कि हमने माफियाओं पर कारवाही की इसमें CM के नेत्यत्व की सराहना हुई प्रदेश में विधी व्यवस्था पर महौल बनाया, कानून व्यवस्था पर राज स्थापित होने से बड़े पैमाने पर निवेश हो रहा है वित्यमंत्री ने बजट पेश करते हुए सरकार की योड से किये गए कारयों का दिक्र किया उन्होंने कहा कि प्रदेश में 1.41 करोड बिजली कनेक्शन दिया गया है निवेश में 5 लाख रोजगार उत्पन करने में सहायत मिली है 15 करोड किसानों को मुफ्त राशन की सुवधा दी गई है करोना काल में इस योजना का लाब गरीब परिवारों को मिला विकास योजना का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि यूपी में फिल्म सिटी के निर्मार की योजना पर काम किया जा रहा है गन्ना किसानों की रिकॉर्ड भुकतान किया गया है फिर आगले इतना ही देखते रहे हैं मैं भारत निउस